Hyundai की इस कार को 40 दिनों में मिली तीस हजार Booking, फीचर के मामले में इनसे है मुकाबला। पहले से बेहतर और कई शानदार फीचर से लैस यह कार अपने सेगमेंट की बाकी कारों पर भारी पड़ता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि इस कार को 5 नवंबर को भारत में लॉन्च किया गया था। Hyundai Motor India ने हाल में ही अपनी i20 को लॉन्च किया था। महज 40 दिन में इस कार को तीस हज़ार Booking मिल चुकी है। पहले इससे बेहतर और कई शानदार फीचर से लैस यह कार अपने सेगमेंट की बाकी कारों पर भारी पड़ती नज़र आ रही है। आपको बता दें कि 5 नवंबर को भारत में लॉन्च किया गया था। इस कार की कीमत है नई hyundai i20 के 1.2 लीटर कापा पेट्रोल मॉडल की कीमत छः लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर नौ लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये तक जाती है। इसके अलावा इसके एक दशमलव zero litre turbo G D I model की कीमत आठ आठ लाख उन्यासी हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर ग्यारह लाख सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये तक जाती है। तो वही इसके 1.5 लीटर डीजल मॉडल की कीमत आठ लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर <clears throat> दस लाख साठ हज़ार नौ सौ रुपये तक है। इंजन ऑप्शन, इस कार में तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें 1.2 litre petrol engine, 1.0 litre three cylinder turbo petrol engine और 1.5 litre four cylinder turbo engine है। इसके अलावा ये engine manual, M T V, I V T, I M T और D C T gear box में लैस है। परफॉर्मेंस के मामले में इसके तीनों इंजन इम्प्रेस करती है। पावर हैंडलिंग, राइड क्वालिटी और कंफर्ट के लिहाजा से यह कार निशान नहीं करती। खराब रास्तों पर भी यह आसानी से निकल जाती है। इससे होगा मुकाबला। Hyundai की नई i20 का सीधा मुकाबला Maruti Suzuki Baleno, Hyundai Jazz, Tata Altroz जैसी कारों से है। इस समय बलेनो ग्राहक की पसंद कार बनी हुई है, लेकिन नई i20 के आ जाने से बलेनो की बिक्री पर असर पड़ सकता है। अगर आप एक ऐसी प्रीमियम हैचबैक कार खरीदने का सोच रहे हैं जिसमें स्टाइल, फीचर, टेक्नोलॉजी और दमदार इंजन है, तो आप नई i20 के बारे में विचार कर सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरा वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में टेक न्यूज़ के साथ।